तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel HP tuition classes में। तो काफ़ी बच्चों की क्वेरीज है, क्वेश्चन है क्लास थर्ड टू एट्थ वाले बच्चों के कि सर 15 फरवरी यानी कल से class ninth, tenth, eleventh and twelfth का फाइनल एग्ज़ाम स्टार्ट है, तो जो अदर क्लासेस हैं क्या उनकी छुट्टी होगी या फिर उनको स्कूल जाना है। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक के रिगार्डिंग है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप अपनी डेट शीट को देखोगे एनुअल एग्ज़ाम की, तो उसमें साफ-साफ मेंशन किया गया क्लास थर्ड टू एट्थ के लिए कि 28 डेट तक उनकी क्लासेस चलेंगी, टीचिंग डेज वहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो क्लासेस चलेंगी, लेकिन किसी किसी स्कूल में, क्योंकि किसी किसी स्कूल में सेंटर पड़ा हुआ है क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ का बोर्ड का, ठीक है ना, और साथ में नाइन्थ एंड इलेवेंथ का भी है, तो वो बच्चों की छुट्टी दे सकते हैं। ये स्कूल के मैनेजमेंट के हिसाब से है, ठीक है। किसी किसी स्कूल में छुट्टी होगी, किसी किसी स्कूल में बच्चों को बुलाया जाएगा उनकी पढ़ाई के लिए, ये चीज़ ध्यान में रखना है। तो पूरी बात को आपको अच्छे से समझना है। जो बच्चे आज स्कूल गए होंगे उनको बता दिया गया होगा, जो बच्चे नहीं गए होंगे उनको भी ग्रुप में पता चल जाएगा, ठीक है। तो किसी किसी स्कूल में स्कूल बुलाएंगे, स्कूल जाना है, और किसी किसी स्कूल में छुट्टी होगी। तो आई होप पूरी बात समझ में आ गई होगी। फिर भी कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.